दोपहर की तेज़ धूप में मंसूर के कदम घर से बाहर निकले। वो गाड़ी की तरफ जाने के बजाय हुजरे में अपने सर को हाथों में जकड़े तेज़ तेज़ कदम उठाता इधर उधर टहलने लगा। सामने से बड़ा गेट खोलकर गाड़ी अंदर आई जिसमें हमाद यूनिवर्सिटी से लौट कर आया था। लाला को ऐसा देखा जाने वो मुँह ही मुँह में क्या बुड़बुड़ा रहा था। हमाद को उसकी ज़हनी हालत पर शक हुआ। वो जल्दी से इधर उधर देखता हुआ दौड़ कर मंसूर के करीब आकर रुका। लाला, लाला। उसने मंसूर को सर ता पैर देखा। लाला क्या हुआ है? हमाद ने उसे बाजुओं से पकड़कर झिंझोड़ा। लाला बोले तो सही, हुआ क्या है? अब उसे खौफ महसूस होने लगा। उसने तेज़ी से इधर उधर देखा, शायद किसी को मदद के लिए पुकारना चाह रहा था। लाला। मंसूर को बालों को हाथों में जकड़े मुंह में कुछ बोल रहा था, लेकिन हमाद कुछ समझ नहीं पाया। उसने उसे बेबसी से पुकारते हुए ऊपर खिड़की की तरफ देखा। ज़रगाब। हमाद को ऊपर खिड़की में कोई नज़र आया था। ज़रगाब नीचे आओ, उसने दोबारा पुकारा। ज़रगाब ने हमाद को बुखलाया हुआ देखकर दौड़ लगा दी। लाला चलें अंदर चलते हैं। हमाद ने उसके हाथों को पकड़ा। मंसूर ने हनूज़ बालों को हाथों में जकड़ा हुआ था। मंसूर ने आंखें खोलकर देखा, उसकी आंखें सुर्ख थीं। हमाद को उसकी आंखों में वहशत दिखाई दी। लाला वो एक लड़की तो है। वो मज़ीद सब्र नहीं कर सका और आखिरकार कह ही गया। सलाउद्दीन के रिश्ते वाली बात भी पख्तून वाला में फैल चुकी थी, इसलिए हमाद भांप चुका था कि ये सब क्यों हो रहा है। वो एक लड़की नहीं है ना। मंसूर ने बालों को हाथों से छोड़ा। ज़िंदगी है। मंसूर के अल्फाज मुंह में ही थे और हमाद के पाँव में ढेर हो चुका था। लाला, लाला। हमाद ने उसे थाम कर उसका मुंह थपथपाया। ज़रगाब भी लॉन में पहुंच चुका था। लाला आंखें खोलें। ज़रगाब उसके हाथ मलने लगा। लाला। हमाद उठ के उसके हाथ के करीब आकर उसका हाथ मलने लगा। हमाद गाड़ी निकालो। ज़रगाब चीखा। हमाद उठकर भागा। गेट से नवाब खान अंदर दाखिल हुआ। अपने सामने हलचल मची देखकर वो गाड़ी का दरवाज़ा खुला छोड़कर भागा। बहादुर खान की नज़र नवाब खान पर पड़ी, वो भी भागकर हुजरे में आया और फिर पख्तून वाला में क़यामत बरपा होगी। लेकिन मंसूर को गाड़ी में डालकर ले गए। सब लोग शाहगुल के इर्द गिर्द खड़े थे। उन्होंने अपना दिल थामा हुआ था। तस्बीह पर विर्द जारी था। सब मर्द हजरात उनके पीछे अस्पताल चले गए थे। अस्पताल से अभी तक कोई खबर नहीं आई थी। हर बजने वाली फ़ोन की घंटी पख्तून वाला के मकीनों के लिए उनके कानों में सूर फूंकने जैसी थी। सब लोग ही खामोशी से बैठे किसी अच्छी खबर के मुंतज़िर थे जब किरण का मोबाइल बजा। खान, लाला की तबीयत? किरण ने फ़ोन कान से लगाते ही पहला सवाल किया। जी ठीक है। किरण ने दूसरी तरफ की बात तसल्ली से सुनी। सब उसी को देख रहे थे। वो फ़ोन बंद करके शाहगुल के पास आकर बैठी। अदे। किरण ने उनके घुटने पर हाथ रखा। खान कह रहे हैं लाला की तबीयत अब बेहतर है। हल्का सा मुस्कुराई। बच्चे तुराब ने जो भी बताया मुझे सच बताना। उन्होंने किरण का हाथ थामा। अदे मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ, लाला ठीक है, शाम तक घर आ जाएंगे। किरण ने उनके हाथों को अपने हाथों में थामा। शाहगुल उसके गले से लगी। सब लोगों की अटकी हुई सांसें बहाल हुई।
मैं शुक्राने के नफल अदा कर लूँ। शाहगुल उठकर अंदर चली गई। पिछड़े रह जाने वाले एक दूसरे को देख रहे थे कि अब क्या होगा, अब वो क्या करेंगे। किरण, कोई और बात है तो बताओ, सरवशा गुल ने किरण को मुखातिब किया। नहीं काकी, खान ने बस इतना ही बताया, किरण ने मजबूत लहजे में जवाब दिया। अल्लाह का शुक्र है, सरवशा गुल कहकर अपने पोषण में जाने के लिए उठी। उनके पीछे पलवशा गुल भी चली गई। मैं बच्चों को देख लूँ। रिदा से जब कोई बात ना बनी तो वो भी उठकर चली गई। किरण उठकर परीशे के पास गई और उसे गले से लगा लिया और फिर अपने भाई की हालत पर परीशे के जब्त का बंधन भी टूट गया। रावलपिंडी में शाम हो चुकी थी। सभी लाउंज में बैठे टीवी देख रहे थे, लेकिन नवीदा सादा से हुलिये में बगैर स्वेटर और शॉल के ऊपर अपने कमरे में टहल रही थी। आज उसका दिल परेशान था। सुबह मंसूर से और उसके बाद अम्मी से बात करने के बाद उसे लग रहा था कि शायद उसने कुछ गलत कर दिया है। उसका दिल डूब रहा था। उसे पख्तून वाला की कुछ खबर नहीं थी कि वहाँ आज दिन में क्या गुजर गया है, इसलिए उसे अपना दिल डूबने की वजह अपना फैसला लग रहा था। उसने कई बार मंसूर को कॉल करने के लिए फ़ोन उठाया, लेकिन वो क्या सोचेगा, क्यों की कॉल, इस सोच की वजह से उसने फ़ोन नहीं किया। अब वो सिर्फ कमरे में चक्कर काटने के अलावा कुछ नहीं कर सकती थी। दूसरी तरफ पख्तून वाला में भी चक्कर काटे जा रहे थे। तुराब खान गुस्से से लाल हुआ इधर उधर चक्कर काट रहा था। हमाद, ज़रगाब, परीशे, तुराब, किरण और रिदा भी वहीं खड़ी थी। सलाउद्दीन को इतला मिलते ही वो भी पख्तून वाला पहुंच चुका था और उसने आते साथ उगल दिया था कि मंसूर उससे पहले इस्लामाबाद में भी होश में भी बेहोश हो चुका है और अब सब गुस्से में थे। तुराब का गुस्सा आसमान को छू रहा था। डॉक्टर कह रहा था कि पहली बार ऐसा नहीं हुआ, पहले भी हो चुका है, हम नहीं मान रहे थे। तुराब खान ने सलाउद्दीन को गुस्से से घूरा। खान, किरण ने सलाउद्दीन की हालत देखकर तुराब को पुकारा। अगर पहले हुआ है तो इसमें सलाउद्दीन की गलती नहीं है ना? किरण ने आहिस्ता से कहा। तुराब ने शोला बरसाती नज़रें उस पर डाली। किरण खामोश हो गई। लाला, अगर ये हमें बता भी देता, हमने कौन सा तीर मार लेना था, वो अभी मार लेते हैं। अब ज़रगाब को भी गुस्सा आ गया था क्योंकि इतने बंदों के सामने तुराब ने अपनी बीवी की बेइज्जती की थी। तुराब ने ज़रगाब को देखा। सही कह रहा हूँ, वो डॉक्टर थे, सब समझ के आपकी कीमती राय के बगैर भी अब उस बेचारे पर गुस्सा किस लिए निकाल रहे हैं? ज़रगाब ने सलाउद्दीन के कंधे पर हाथ रखा। हाँ वो समझ गए, डॉक्टरों पर वही नाजिल होती है ना। तुराब ने सलाउद्दीन को अबरू उचका कर देखा। सेंस ऑफ जजमेंट भी कोई चीज़ होती है। वो कहकर सलाह के कंधे पर हाथ रखे उसे हॉल की तरफ लेकर गया। बस कर दें अब सब, जब आप लोग और कुछ नहीं कर सकते तो एक दूसरे के गरेबान पकड़ना शुरू कर दें। परीशे कहते हुए हॉल में जाकर सोफे पर ठहकी। सबने उसे जाता देखा। किरण ने तुराब को देखकर सर्द आ भरी और वहां से चली गई। रिदा और नवाब खान वहां खामोशी से खड़े रहे और खामोशी से रिदा परीशे के पास जाकर बैठी और नवाब खान बाहर निकल गया।
जब से उसे सलाउद्दीन का पता चला था कि वो नवीदा के लिए क्या सोच रखता है, उसके बाद से तुराब खान उससे खिंचा खिंचा रहने लगा था। बच्चे, डॉक्टर ने कहा है, क्या कहा है, किस बात पर बहस हो रही थी? शाहगुल ने आकर तुराब को मुखातिब किया। उनके हाथ में तस्बीह थी और उनकी आंखें रोई हुई मालूम हो रही थीं। अदे, तुराब उनकी तरफ मुड़ा। सच बताना, उन्होंने सर की जंबिश दी। अदे, वो डॉक्टर ने कहा है कि ये सब पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी हो चुका है। तुराब ने सर झुकाकर उन्हें आहिस्ता से बताया। सलाउद्दीन ने अभी बताया कि इस्लामाबाद में ऐसा हुआ था। उसने एक तिरछी निगाह सलाउद्दीन पर डाली। शाहगुल ने भी उसे देखा। अब मंसूर को किसी भी किस्म की परेशानी से दूर रखना है, वरना। वो कहते कहते रुका। वरना? शाहगुल की आंख से एक आंसू गिरा। उसकी जान बचाना मुश्किल हो सकता है, उसने कहकर शाहगुल को अपने साथ लगा लिया। शाहगुल की आंखों से आंसू जारी हो गए। भाभी, क्या हम सफ़ीउल्लाह लाला की तरह? परीशे बात अधूरी छोड़कर रिदा के गले लगी। परीशे, ऐसे नहीं कहते, लाला ठीक हो जाएंगे। रिदा ने उसे तसल्ली दी। परीशे की बात पर उसका दिल कट कर रह गया था, लेकिन वो हमेशा की तरह बड़ी थी और उसे ही सब्र करना था। मंसूर अपने कमरे में आराम कर रहा था। जब शाहगुल उसके कमरे में आई तो राब की बातें सुनने के बाद मंसूर को ऐसे बिस्तर पर पड़ा देखकर पहले वाला मंसूर खान उनकी नज़रों के सामने घूम गया। वो उसे पास बेड पर बैठ गई। मेरे बच्चे, उन्होंने उसके हाथ पर हाथ रखा। माँ कुर्बान हो जाए तुम पर। उसके माथे पर बोसा दिया। उनका आंसू मंसूर के चेहरे पर गिरा। उसने आंखें खोलकर देखा। अदे, उसकी आवाज़ इतनी धीमी थी कि बामुश्किल सुन सकी। जी मेरे बच्चे, वो उसके करीब हुई। मैं ठीक हूँ, उसने चेहरे पर बामुश्किल मुस्कुराहट सजाई। तुम्हारी रूह के ज़ख्म माँ को नज़र आ रहे हैं मेरे बच्चे। उन्होंने उसके हाथ को हनूज़ थामा हुआ था। तुम्हारी माँ बहुत कमज़ोर है, इतना जुल्म ना करो। शाहगुल की आंखों से आंसू जारी हो गए। मंसूर बामुश्किल उठकर बैठा। अदे, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। उसने माँ के आंसू साफ करके मुस्कुराते हुए उनके माथे पर बोसा दिया। मैं नमाज पढ़ लूँ, वो कहकर बेड से नीचे उतरा और बाथरूम में वज़ू करने चला गया। शाहगुल की आंखें बहुत देर बंद दरवाजे को तकती रही, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाई और गहरा सांस खारिज करती हुई धीमे कदमे कदमों से कमरे से बाहर चली गई। रात का सन्नाटा छाया हुआ था। कमरे में लैंप की रोशनी अंधेरे में हुज्जल डाल रही थी। नवीदा अपने कमरे में बेड की पूंछ से टेक लगाए हाथों को सीने पर बांधे आंखें मूंदे हुए थी। किसी सोच के आने पर उसने आंखें खोली। साइड टेबल से मोबाइल उठाकर देखा। स्क्रीन पर कॉल और मैसेजेस मौजूद थे, लेकिन मंसूर की तरफ से एक भी नहीं था। उसने अपने चेहरे पर हाथ फेरा। क्या मंसूर उसे इग्नोर करने लगा है? उसके जहन में एक सोच ने पहरा दिया।
नवीदा ने आंखें बंद करके गहरा सांस खारिज करके मोबाइल साइड पर रख दिया और दोबारा बेड की पुश्त से सर टेक लिया और साथ सोई नूर को देखने लगी। उसने दिल में नूर से हसरत महसूस किया, कितनी खुश नसीब है, कितने मज़े से सो रही है। एक वो है जो दुनिया भर के गम अपनी झोली में समेटे है। उसने नूर के चेहरे से नज़र हटाकर ऊपर देखा, को वो खुदा को देख रही हो और बेड से नीचे उतरकर वज़ू करने बाथरूम में चली गई। अब वो महसूस कर रही थी खुदा की भेजी हुई नेमत को ठुकराने से वो खुदा को नाराज़ कर बैठी है। खुदा ने उसको उसी की तलब में लगा दिया है और अब वो खुदा के पास जा रही थी उसे मांगने। पख्तून वाला में सुबह का सूरज हमेशा की तरह एक नए मौजू के साथ तुलू हुआ। हर कोई मंसूर की बीमारी पर बात कर रहा था, लेकिन सबके दिल डर रहे थे। वो अब किसी की भी जुदाई के मुतहमिल नहीं थे। मंसूर के कमरे में सब जाते थे, लेकिन ज़्यादा बात नहीं करते थे। उनसे बात की भी नहीं जाती थी। उसकी आंखें पुरानी हवेलियों की तरह खाली थी, जिनसे वहशत टपकती थी, खौफ महसूस करते थे सब। शाहगुल आकर बैठी रहती थी, मंसूर उनसे बातें करता था, लेकिन वो माँ थी, महसूस करती है उनका बेटा नहीं, बिल्कुल उसके अंदर का खालीपन बोल रहा है। और वो उसके सामने मजबूत बनी रहती, लेकिन कमरे से बाहर आकर फूट फूट कर रो देती। आज भी वो जब लॉन में धूप में अकेली बैठी रो रही थी, रिदा ये सब खिड़की से देख रही थी। भाभी, क्या हम सफ़ीउल्लाह लाला की तरह? रिदा के कानों में परीशे के अल्फाज गूंजे। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो खुद से बातें करते हुए पर्दे को मुट्ठी में जकड़ लिया, फिर वो वहाँ मजीद नहीं रुक सकी। वो अपना दुपट्टा ठीक करते हुए कमरे से बाहर निकली और सीधी दाजी के पोर्शन में चली गई। दाजी कहाँ है? मुझे मिलना है। उसने अंदर दाखिल होते ही मरजान से दाजी का पूछा। खैर है बच्चे, मरजान तेज़ कदमों से उसके करीब आई। दाजी अपने कमरे में है? रिदा ने मरजान की बात को नज़रअंदाज करते हुए दाजी के कमरे की तरफ इशारा करते हुए कदम बढ़ा दिए। हुजरे में है। मरजान ने उसको बौखलाया हुआ देखा तो फ़ौरन बताया। रिदा ने अपने कदमों का रुख बाहर की तरफ कर दिया। वो तेज़ कदमों से हुजरे की तरफ बढ़ने लगी। कोई भी औरत ऐसे हुजरे में नहीं जाती थी। बहादुर खान उसे ऐसे आता देखकर पहले ही उसके आगे आ गया। बीबी खैर है? बहादुर खान ने मरजान का सवाल दोहराया। दाजी से मिलना है। रिदा ने अपना दुपट्टा दुरुस्त करते हुए कहा। बीबी मैं दाजी को इतला देता हूँ, आप हुजरे में नहीं जा सकती, आप अंदर जाएं। बहादुर खान कहता हुआ हुजरे की तरफ चला गया। वहाँ से एक कदम भी पीछे नहीं हुई। एक मिनट में उसे दाजी अपने सामने से आते हुए दिखाई दिए। दाजी के चेहरे का रंग भी बदला हुआ था। बच्चे सब खैर है, यहाँ कैसे? दाजी ने चादर का कोना हाथ में पकड़े दूर से सवाल किया। दाजी और इंतज़ार किया तो जो थोड़ी बहुत खैर है वो भी नहीं होगी। दाजी रिदा के करीब पहुंचे तो उसने जवाब दिया। बच्चे मैं कुछ समझा नहीं, बच्चे तो ठीक है ना? दाजी ने ना समझी का तासुर देकर एक और सवाल पूछा। दाजी हम में से कोई एक नहीं, हम सब इस तकलीफ का शिकार हैं। रिदा ने सर झुका कर कहते हुए लॉन की तरफ कदम बढ़ाए। अदे को देख रहे हैं? उसने दाजी को देखा। या ये लाला के पास बैठी रहती हैं या ऐसे रहती हैं? उसने अपने सामने गुमसुम बैठी शाहगुल को देख कर कहा।
परीशे को लगता है मेरे खान की तरह उसके लाला भी बेवफाई करेंगे। रिदा ने मजबूत लहजे में सफ़ीउल्लाह का जिक्र किया। उसके मजबूत लहजे में भी लड़खड़ाहट थी। दाजी ने उसकी ऐसी बात पर उसे गौर से देखा, उनका दिल कांप गया। मुझे अदे और अम्मी की हालत में कुछ ख़ास फ़र्क महसूस नहीं होता। अम्मी का बेटा मर गया और अदे का बेटा उनके सामने मर रहा है। उसने नीचे देखते हुए हाथों को बाहम मिलाया। उसके माथे पर पसीना था, वो कांप रही थी, लेकिन उसे हिम्मत करनी थी क्योंकि वो सफ़ीउल्लाह की बहादुर बेवा थी। बल्कि ऐसा कहे तो ज़्यादा बेहतर है। पख्तून वला के जानशीन का मकबरा पख्तून वला में बन गया है और उस पर फरसूदा रसूमात का परचम लहरा दिया गया है। रिदा ने गहरा सांस लिया। दाजी उसे देख कर रह गए। वो कैसे और क्या बोल रही है? दाजी, ये पख्तून वला है जहाँ पर मैंने पहली बार खुलकर सांस लिया था, लेकिन अब यहाँ दम घुट रहा है लोगों का। उसने दाजी को देखा, उसकी आंखों से एक आंसू बह गया। दाजी ने अपनी नज़रें फेर लीं। खान जाते हुए मेरी ज़िंदगी के सब रंग ले गए। शोहर के जिक्र पर उसकी आंखें भीगी। मैं जिंदा होते हुए भी कहीं नहीं हूँ दाजी। उसने एक बार फिर दाजी को देखा। मंसूर लाला भी मुझे कहीं नज़र नहीं आते। उसने दाजी को देखते हुए कहा। दाजी सामने बैठी शागुल को देख रहे थे। जो कुछ रंग और खुशियाँ पख्तून वाला में बची हैं ना मंसूर लाला के साथ, वो भी जाती हुई नज़र आ रही हैं। उसने अपनी नज़रें दाजी से हटाकर शागुल पर मरकूज़ की। दाजी, मैंने शायद इस घर में कभी किसी से कुछ भी नहीं मांगा। वो दाजी के आगे खड़ी हुई शागुल की तरफ उसकी कमर थी। क्यों यहाँ कभी कुछ मांगना ही नहीं पड़ा? खान, उसने गर्दन ऊपर करके आसमान की तरफ देखा। खान होते वो भी यही करते। उसने दाजी के सामने हाथ जोड़े। हम में से कोई भी एक और लाश देने का ज़र्फ नहीं रखता। दाजी ने रिदा को गौर से देखा। ये क्या करी हो बच्चे? उन्होंने रिदा के हाथ थाम दिए। मुझे शर्मिंदा मत करो। वो हनूज उसके हाथों को थामे हुए थे। दाजी, आपको सफ़ीउल्लाह की जवानी का वास्ता जिसमें वो चले गए। रिदा की बात पर दाजी रिदा के हाथ छोड़कर पीछे हुए और लड़खड़ा गए। उनके कंधे से चादर नीचे गिर गई। जाओ बच्चे, जो तुम लोगों की खुशी है वो कर लो। मैं हमेशा की तरह आज भी अपने बच्चों के साथ हूँ। उन्होंने रिदा के सर पर हाथ रखा। रिदा के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। शुक्रिया दाजी। वो आंसू पोंछते हुए वहाँ से चली गई। औरंगज़ेब खान भी थके हुए हुजरे की तरफ चले गए। रिदा तेज़ कदमों से शागुल के पास गई। अदे, उसने मुस्कुरा कर देखा। हम्म। उन्होंने तस्बीह पढ़ते हुए मुख्तसर जवाब देकर उसे देखा। शागुल रिदा को मुस्कुराता देखकर हैरान हो गई, क्योंकि सफ़ीउल्लाह की मौत के बाद उसे कभी भी किसी ने खुश होता या मुस्कुराता हुआ भी नहीं देखा था। शागुल के चेहरे पर लाशाऊरी तौर पर मुस्कुराहट उभरी। आज मेरी बच्ची खुश लग रही है। उन्होंने रिदा का हाथ थाम कर उसे पास बिठाया। अदे, मैं वाकई खुश हूँ, सच में। रिदा ने उनके हाथ थामे। ऐसी कौन सी बात है जिस पर मेरी बच्ची को इतना खुश कर दिया? शाहगुल ने अपनायत से पूछा।
अदे मैं मैंने दाजी से अपने भाई की ज़िंदगी मांग ली है, उसने उनकी आंखों में देखकर कहा। शाहगुल ने नासमझी से गर्दन को जंबिश दी। अदे हम रावलपिंडी जाएंगे लाला की दुल्हन लेने, दाजी मान गए हैं। वो खुशी से कहकर शाहगुल के गले लग गई। शाहगुल हैरान और परेशान थी। सच सच कह रही हो मेरी बच्ची? उन्होंने हैरानगी से पूछा और यकीन आने पर रिदा को साथ भेज लिया। बिल्कुल सच अदे। रिदा उनके साथ से पीछे हुई। मंसूर को बताएं, शाहगुल ने खुशी से कहा। अदे सरप्राइज देंगे हम उन्हें। रिदा ने उनके हाथ थामे। शाहगुल को बात समझ नहीं आई। उन्होंने उसे नासमझी से देखा। मेरा मतलब है अभी नहीं, सब कुछ बात पक्की हो जाने पर बताएंगे लाला को। रिदा ने उनके हाथों पर दबाव डालते हुए आंख दबाकर कहा। मेरा बच्चा बीमार है, शाहगुल ने नाराज़गी से कहा। अदे ठीक हो जाएंगे। उसने एक बार फिर शाहगुल को गले से लगा लिया। कब का कहा है खान ने? शाहगुल ने रिदा को साथ लगाते हुए पूछा। उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं कहा। वो कह रहे हमारी खुशी में वो खुश हैं और हमारे साथ हैं। रिदा ने अपनी बाजुओं का हसार उनके गिर्द और मजबूत किया। अदे हम कल चलते हैं ना? उसने शाहगुल का चेहरा देखा। तुम भी चलोगी? शाहगुल ने हैरानगी से कहा। क्या आप घर की सबसे बड़ी बहू को छोड़ के जाने का इरादा रखती हैं? रिदा ने शरारत की। आज वो वाकई खुश लग रही थी। सफ़ीउल्लाह की मौत के बाद उसके चेहरे पर आज पहली बार रंग देखे जा सकते थे। ऐसा सोचा भी नहीं जा सकता। शाहगुल ने ज़ोर से कहका लगाया। आज पख्तून वाला के रंग वापस आ रहे थे। रावलपिंडी में नवीदा कॉलेज से लौटी। उसने कमरे में आते साथ अपना मोबाइल देखा जिस पर कोई कॉल कोई मैसेज नहीं था। वो उदास हो गई। उसने मोबाइल बेड पर रख दिया और ख़ुद हाथों को बेड पर टेक कर पीछे हो गई। उसके चेहरे पर थकन के आसार वाज़ेह थे। वो कुछ ही दिन में थक गई थी। उसके जहन में एक ही सोच उभरती, वो भी तो है ना जो इतने अरसे तक इंतज़ार करता रहा और मैं हूँ कि उससे आगे वो सोच नहीं सकी और सर झटकती हुई खड़ी हुई। उसने अपना रुख अलमारी की तरफ किया ही था कि उसके कानों में डोरबेल की आवाज़ गूंजी। उसने गैर इरादी तौर पर अपने पाँव का रुख कमरे से बाहर कर दिया। चंद ही मिनट बाद वो मेन गेट खोल कर खोल रही थी। गेट खोलते ही उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। अदे वो अपना मुंह बंद करना भूल गई। क्यों हम नहीं आ सकते? शाहगुल ने मुस्कुराकर सवाल किया। नहीं, क्यों नहीं, अंदर आए। नवीदा ने बौखलाते हुए उनको रास्ता दिया। शाहगुल के पीछे रीता, किरण और तुराब खान अंदर दाखिल हुए। नवीदा शाहगुल के गले लग गई। दूसरी तरफ पख्तून वाला में आज खामोशी का राज था। कोई नहीं जानता था सब कहाँ गए हुए हैं। दाजी ने भी खामोशी इख्तियार की हुई थी। मंसूर सारा दिन अपने कमरे में अकेले ही गुजारता। रोज़ाना शाहगुल उसे खाना खिलाने आती थी। आज उनकी जगह मरजान आई थी। मंसूर के पूछने पर उसने बताया कि उसको कुछ नहीं पता सब कहाँ गए हैं। अब मंसूर को लग रहा था कि शायद शाहगुल की तबीयत ख़राब है और उसे बताया नहीं जा रहा। इसी शक की बुनियाद पर मंसूर कमरे से असर की नमाज़ पढ़कर बाहर आया था।
उसने सारा घर छान मारा, लेकिन उसे कोई नहीं मिला। वो वहीं हॉल में सोफे पर आंखें मूंद कर लेट गया और इंतज़ार करने लगा। मगरिब की अजान के साथ वो उठा। वहीं हाल में उसने नमाज अदा की और अपने कदम ज़रवशा गुल के पोर्शन की तरफ मोड़े, क्योंकि मरजान ने उसे बताया था कि परीशे वहाँ है। शेर अफजल के पोर्शन में पहुंचकर उसने परीशे को पुकारा। जी लाला। परीशे तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ उतरती हुई आई। अदे कहाँ है? उसने छूटते ही सवाल पूछा। लाला, मैं कॉलेज से जब आई थी तो वो घर नहीं थी, परीशे ने झिझकते हुए कहा। अच्छा, मुझे चाय बना कर दो। वो कहकर लॉन में चला गया। लॉन में कदम रखते ही उसे अपने सामने जरगाब, नवाब और हमाद बैठे नजर आए। उसने उनको हंसता देखकर उनकी तरफ कदम बढ़ा दिए। लाला इधर आ जाएं। मंसूर को आता देखकर हमाद ने कुर्सी से खड़े होकर उसे जगह दी। मंसूर भी ढीले कदमों से चलता हुआ कुर्सी पर ढेर हुआ। आज खैर है? नवाब खान ने उसे बैठते देखकर अबरू उचका कर देखा। मंसूर ने उसे नासमझी से देखा। मतलब तेरा इंसानों में क्या काम? नवाब खान ने एक चुटका छोड़ा। सरगाब और हमाद के दांत भी बाहर आ गए। अदे को देखने आया था, आज सुबह से नजर नहीं आई। वो कुर्सी पर ठीक होकर बैठा। अच्छा, रिदा भाभी भी नहीं है घर? नवाब ने मोबाइल जेब से निकालते हुए इतला दी। जरगाब और हमाद ने उसे बगौर देखा। वो जो कमरे से बाहर नहीं निकलती, आज घर में ही नहीं है। तुराब लाला और किरण भाभी भी नहीं है। जरगाब ने भी बताना अपना फ़र्ज समझा। सबने एक दूसरे को नासमझी से देखकर आंखों ही आंखों में इशारा किया। ये आई है लड़की, ये हमें खबर देगी। नवाब खान ने परीशे को चाय लाता देखकर उसकी तरफ इशारा किया। परीशे मुस्कुराई। परीशे, सब कहाँ गए हैं? नवाब खान के पूछने पर परीशे कुछ बोलने ही वाली थी कि उनको परीशे के पीछे शाहगुल आती दिखाई थी। वो बहुत खुश लग रही थी। अदे कहाँ थी आप? मंसूर ने उनको करीब आता देखकर पूछा। बताती हूँ, सांस तो लेने दो, शाहगुल ने फूले सांस से कहा। मंसूर ने हटकर बैठने की जगह दी। उन्होंने मंसूर का माथा चूमकर उसे गले लगाया। मंसूर हैरान हुआ। शाहगुल बैठने के लिए झुकी। तुराब हाथ में मिठाई का टोकरा उठाए लॉन में आया। उसके पीछे किरण और रिदा भी थी। ये क्या चल रहा है? नवाब खान से सब्र नहीं हुआ। तुराब ने मिठाई का टोकरा टेबल पर रखकर मंसूर को गले लगाया। मुबारक हो मेरे भाई। मंसूर हैरान हो गया। पहले अदे और अब तुराब खान। कोई कुछ बताएगा भी ये किस चीज़ की खुशी मनाई जा रही है? मंसूर के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। लाला, रिदा उसके सामने आई। ये आपकी जीत की खुशी, आपकी मोहब्बत को फतह नसीब हुई। वो मुस्कुराई। मंसूर के माथे पर बल पड़े। उसने आंखें सुकेड़ कर रिदा को देखा। इस जुम्मे को निकाह है तुम्हारा नवीदा के साथ। तुराब खान के कहते ही मंसूर को झटका लगा। वो लड़खड़ा कर पीछे हुआ। उसने कुर्सी को थामा। वहाँ खड़े सब लोग ही हैरान हो गए। ये सब क्या हुआ है? शाहगुल उठी। उन्हें मिठाई का टोकरा खोलकर एक टुकड़ा उठाया और मंसूर के मुंह की तरफ बढ़ाया। मंसूर ने मिठाई चखी। वो यकीन नहीं कर पा रहा था, लेकिन बाकी सब समझ चुके थे। उन्होंने हमेशा की तरह हूटिंग शुरू कर दी।
और मंसूर के साथ चिपक गए। मंसूर को होश आया तो उसने हाथों से सबको रोका। अदे, वो शाहगुल के करीब गया। दाजी, उसने सवालिया नज़रों से माँ को देखा। जो मेरे जानशीन की खुशी है, वही उसके दाजी की भी खुशी है। मंसूर को अपने पीछे आवाज़ सुनाई थी उसने पलट कर देखा, पीछे दाजी खड़े मुस्कुरा रहे थे। मंसूर भागकर उनके गले लग गया। सबने एक बार फिर हुटिंग शुरू कर दी। रीता ने आसमान को देखा और आसमानों में उसे कोई मुस्कुराता हुआ दिखाई दिया। उसने हाथ बढ़ाकर अपने आँसू पोंछे और शाहगुल का कंधा थाम लिया। दोपहर के वक्त नवीदा, नूर और मायरा तीनों कमरे में बैठी निकाह की तैयारियों पर गुफ्तगू कर रही थीं। और अब तीन घंटे का वक्त होने को आया। अब तक नूर और मायरा ने फैसला नहीं किया था कि वो क्या पहन रही हैं। अब उन्होंने लैपटॉप आगे रखा हुआ था और मुख्तलिफ़ डिज़ाइन के नत नए मलबूसात को देखकर दिल खुश कर रही थीं। मायरा, ये वाला ठीक लग रहा है मुझे तुम्हारे लिए। नवीदा ने स्क्रीन पर हाथ रखकर मायरा को मुतवज्जे किया। मायरा ने बगौर देखकर नफी में सर को जंबिश दी। नवीदा ने उसे देखकर गहरी सांस ली। स्क्रॉल करो ज़रा। नूर ने मायरा के हाथ पर हाथ मारा। हाँ ये ठीक लग रहा है कुछ। नूर ने कोट ड्रेस का जायज़ा लेते हुए सर को ऊपर नीचे किया। ये ज़्यादा लॉन्ग नहीं है? मायरा ने नूर को देखा। नवीदा ने उन दोनों को बगौर देखकर मुँह पर हाथ रखा। तुम्हें क्या हुआ है? नूर ने नवीदा को ऐसे देखते हुए देखा तो पूछा। मैं सोच रही हूँ निकाह मेरा है या तुम दोनों का? उसने दोनों पर एक सरसरी नज़र डाली। निकाह तो तुम्हारा ही है लेकिन मायरा कहते कहते रुकी। लेकिन नवीदा ने अबरू उचका कर पूछा, लेकिन चांसेस हमारे हैं ना? उसने आँख दबा कर कहा, नवीदा ने ना समझी से उसे देखा। अरे पागल, तुम तो फंस गई हो ना, अब तुम अच्छी लगो या नहीं, फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमें हसीन लगना है ना, ताकि हमें भी निकाह की तौफीक मिले। मायरा ने नूर के हाथ पर ताली मारी, दोनों ने जोरदार कहका लगाया। बहुत ही कोई बेशरम औरतें हो तुम दोनों। नवीदा ने सर झटका। उफ, हमें कपड़े देखकर खुश होने दो, वैसे भी तुम्हारे तो वहाँ से आएँगे ना। मायरा ने आँख दबाकर शरारत की। बुध जुमेरात दो दिन में ऑर्डर डिलीवर मेरे ख्याल से तो नहीं होगा, इसलिए बाज़ार का रुख करो दोनों। नवीदा ने बेड से उतरते हुए इतला दी। हाँ वैसे ये तो ख्याल ही नहीं आया नूर हमें। मायरा ने नूर को देखा। अब नूर ने दांतों के दरमियान उंगली रखी। कल चलेंगे फिर बाज़ार। मायरा ने गोद में रखा लैपटॉप बंद किया और नवीदा की तरफ़ मुड़ी। वैसे नवीदा, मायरा ने उसे मुखातिब किया। हम्म वो जो सोफे पर बैठी नाखून तराश रही थी, उसने मुख्तसर जवाब दिया। तुमने कहा से पहले कुछ ज़्यादा संजीदा और सुलझी हुई लड़की नहीं बन गई? उसने अबरू उचका कर पूछा, नवीदा के माथे पर दो बल नमूदार हुए, उसने आँखें सुकेड़ कर मायरा को देखा। जितनी इसकी ज़ुबान चलती है और दांत निकलते हैं ना, ये सब इसने आकर मंसूर लाला के सामने किया ना तो नूर ने गर्दन पर उंगली से इशारा किया।
इसको प्रैक्टिस करने दें। नूर ने अपना जूड़ा ढीला किया। नवीदा उसकी बातों पर अबरू उचकाए सर हिला रही थी। सच्ची नवीदा? मायरा ने आंखें फाड़कर नवीदा को देखा। कर ही ना दे वो। नवीदा के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। उसके लहजे में एतमाद था, एतबार था। वो तपता सहरा अब उसे छाँव लगने लगा था। पख्तून वाला में पख्तून वाला के जानशीन के निकाह की तैयारी जोश व खरोश से जारी थी। हर कोई काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। लड़कियां तो सिर्फ बस अपनी ही तैयारियों में लगी थीं। सबकी शॉपिंग मुकम्मल हो चुकी थी। सब ने ही भारी काम वाले जोड़े सिलेक्ट किए थे। बस एक रिदा ही उसने हल्का सूट लिया था। वो पख्तून वाला में होने वाली तैयारियों को देखकर उदास हो जाती थी और पुराने वक्त को सोचती थी जब उसने तुराब की शादी के लिए सारी तैयारियां सफ़ीउल्लाह के साथ मिलकर की थीं। वो हर लम्हा मंसूर और नवीदा के लिए दुआएं करती कि खुदा उनकी जोड़ी को हमेशा सलामत रखे। उस जोड़ी को एक करने में रिदा का ही किरदार था, लेकिन वो उदास रहती थी अपने अधूरेपन पर। तुराब ने किरण को सारी शॉपिंग खुद करवाई थी। ये उनका पहला फंक्शन साथ था, इसलिए सब मैचिंग ही लिया था। परीशे और नीलम इकट्ठे ही बाजार गई थी और दोनों ने अपनी शॉपिंग की थी, जबकि नवीदा का जोड़ा मंसूर के ज़िम्मे लगा दिया गया और उस काम में उसकी मदद किसी ने भी नहीं की थी। मंसूर ने नवीदा को बहुत बार कॉल्स की, लेकिन नवीदा ने एक कॉल भी नहीं उठाई। वो मुंह फुलाए बैठी थी। जिस दिन पख्तून वाला से उसके घर रिश्ता मांगने सब गए थे, उस दिन नवीदा ने खुद ही उसे कई दिनों बाद कॉल की थी, लेकिन मंसूर के जवाब ना देने पर वो डर गई थी और बार बार कॉल करती रही, लेकिन मंसूर मोबाइल कमरे में रखकर शाहगुल को ढूंढता रहा, इसलिए उसकी कॉल अटेंड नहीं कर सका। और जब कमरे में आकर नवीदा से बात करना चाही तो नवीदा ने कॉल अटेंड नहीं की। उस वक्त से अब तक मंसूर सिर्फ री डायल ही कर रहा था और अब सारे दिन की मेहनत के बाद वो एक सूट सिलेक्ट करके हॉल में सोफे पर ढेर था। बच्चे, तुम लिस्ट बना के दो ताकि जिसको भी तुम बुलाना चाहते हो वो रह ना जाए। दाजी आकर मंसूर के सामने सोफे पर बैठे। अब दो दिन रह गए हैं, काम जल्दी मुकम्मल करो। दाजी को देखकर मंसूर सीधा होकर बैठा। दाजी, मैंने नवाब को बता दिया था बुलाने वाले लोगों का। उसने थके से अंदाज में हाथ मुंह पर फेरा। बाकी वो देख लेगा जिसको भी बुलाना हुआ। उसने गर्दन को पीछे किया। बच्चे जाओ रेस्ट करो, थके हुए लग रहे हो, तबीयत ही बिगड़ ना जाए। दाजी ने टेबल पर पड़े कार्ड्स हाथ में लिए। जी अच्छा, मंसूर कहकर उठा और चला गया। वो आज इतना थका हुआ था कि वो जिस चीज़ के लिए सारा दिन थका था वो भी उठानी भूल गया और पाँव घसीटते हुए सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। बहुत सी दुआएं, मिन्नतें, आंसू, सजदे, लड़ाइयों के बाद आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसके लिए सब तैयारियां हो रही थीं। रजब जल्दी फूल लगाओ, इतने काम है और अभी मेहमान आते होंगे। जरी ने रजब को सीढ़ी पर चढ़े आराम से काम करते देखा तो उसे याद दहानी कराई। पहले उसे अस्पताल लेकर भागता रहा और अब सारा काम भी मेरे सर डाल दिए। मेरी बारी में ये लड़की कहीं नज़र भी नहीं आएगी। रजब चिढ़ कर मुंह में बुड़बुड़ाया। अभी तुम ये जो बातें कर रहे हो ना, एक आंसू भी उसकी रुखसती पर निकाला ना तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगी। जरी को आवाज़ तो नहीं आई थी रजब की, लेकिन अंदाज़ा हो गया था, इसीलिए उसे इमोशनल करके वो चली गई।
रजब, तुम अभी तक ऊपर चढ़े हुए हो, रिदा को पार्लर से लेकर भी आना है। नूर ने आकर इतला दी। रजब ने उसे मुड़कर देखा। तुम्हें अगर अपनी डेंटिंग पेंटिंग से टाइम मिल गया हो तो तुम भी कुछ कर लो, मैं उसे ले आता हूँ। रजब ने सीढ़ी से नीचे छलांग लगाई। अब्बू वैसे भी इमोशनल है आज, मैं उनको बताती हूँ तुम मुझे डांट रहे हो। नूर ने मुंह फुलाकर अपने दुपट्टे का पल्लू हाथ में लिया। रजब ने मुड़कर बगौर बहन को देखा। अब कोई काम कहना तो मुझे। रजब कहकर गाड़ी की चाबियां उठाकर दरवाजे से बाहर निकल गया। नूर ने एक ज़ोरदार कहका लगाकर अंदर भाग गई। रावलपिंडी की तरह पख्तून वाला में भी हलचल मची हुई थी। सभी अपनी तैयारियों में मसरूफ़ थे। परीशे और हमाद रात को ही नवीदा का जोड़ा और चीज़ें पिंडी देकर आए थे और दाजी ने सुबह ग्यारह बजे रवानगी का हुक्मनामा जारी कर दिया था। ग्यारह बजने में दस मिनट रहते थे। सभी आहिस्ता आहिस्ता औरंगज़ेब खान के पोर्शन में जमा होना शुरू हो गए थे। मरजान ने अपनी निगरानी में मिठाइयाँ और तहाइफ गाड़ी में रखवा दी थी। किसी किस्म की कोई कमी नहीं छोड़ी गई। सब एक दूसरे की तैयारी की तारीफ़ें कर रहे थे जब मंसूर को सीढ़ियों से उतरता देखकर सबकी नज़रें वहीं जम गई। वो सफ़ेद कॉटन की शलवार कमीज़ के ऊपर वेस्ट कोट पहने और सर पर पगड़ी पहने सब्ज़ वादियों का शहज़ादा मालूम हो रहा था। सब ने आंखों आंखों में उसकी नज़र उतारी। सीढ़ियों से नीचे उतरकर वो झुककर औरंगज़ेब खान को मिला और उसके बाद उसने अपना सर माँ के आगे झुका दिया। अपने जवान को ऐसे अपने सामने देखकर माँ की आंखें छलके बगैर नहीं रह सकीं। दाजी ने उनके हाथ में नोटों की एक गड्डी दी। शाहगुल ने बेटे के सर से फेर कर घर की मुलाजमा के हाथ में पकड़ाकर मंसूर पर कुछ पढ़कर फूंका और उसका माथा चूम लिया। लाला, दुआ करें। औरंगज़ेब खान ने शेर अफजल को दुआ दुआए खैर करने का कहा। सबने अपने हाथ दुआ के लिए उठाए। शेर अफजल ने दुआ की जिस पर सबने आमीन कहकर हाथ मुंह पर फेरे। सब सफ़र की दुआ पढ़ लो बच्चों। बख्तियार खान ने सबको ताकीद की। सभी दुआएं पढ़ के गाड़ियों में सवार होने लगे। चौकीदार ने गेट खोला। मंसूर खान का मोबाइल बजा। मंसूर ने मोबाइल जेब से निकाल कर देखा। स्क्रीन पर खावर का नंबर जगमगा रहा था। उसने कॉल काट दी। खावर आज सुबह से उसे कॉल्स कर रहा था, लेकिन मंसूर ने एक कॉल भी अटेंड नहीं की थी। बिस्मिल्लाह करो। दाजी ने बहादुर खान को गाड़ी चलाने का इशारा किया। बहादुर खान ने गाड़ी गेट से बाहर निकाली। उसके पीछे बाकी भी गाड़ियां निकली। सभी अपनी अपनी गाड़ियों में सवार थे। तमाम गाड़ियां जैसी पख्तून वाला के गेट से बाहर निकली, दाजी की गाड़ी के सामने किसी ने गाड़ी रोककर उनका रास्ता ब्लॉक कर दिया। पीछे आने वाली तमाम गाड़ियां भी रुक गईं। दाजी, हमें घेर लिया गया है। बहादुर खान ने शीशे में देखकर पीछे का जायज़ा लेते हुए दाजी को इतला दी। दाजी गाड़ी से नीचे उतरे और उनके साथ सब मर्द भी गाड़ियों से नीचे उतर गए। दूसरी तरफ नवीदा पार्लर से जैसे ही घर आई, सारे घर वाले गेट पर खड़े थे। रजब ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला। मायरा ने नवीदा को गाड़ी से बाहर निकाला। जैसे ही वो कार से उतरी, मीर अफजल ने आगे बढ़कर उसको थाम लिया।
नवीदा पैरेट ग्रीन कलर के फ्रॉक जिस पर सिल्वर और गोल्डन काम था, उसके साथ मैचिंग की ज्वेलरी पहने और नफासत से किए हुए मेकअप के साथ नज़र लग जाने की हद तक हसीन लग रही थी। जरी की आंखों में बेटी को दुल्हन बना देखकर आंसू आ गए। नूर ने माँ को बाजू में जकड़ लिया। रजब और मीर अफजल उसे पकड़कर अंदर ले गए। मेहमान आना शुरू हो गए थे। बस इंतज़ार था तो सवाबी से आने वाले लोगों का। पख्तून वाला के तमाम मर्द गाड़ियों से नीचे खड़े हालात का जायज़ा ले रहे थे कि दूसरी तरफ एक मर्द सफ़ेद शलवार कमीज़ ऊपर वेस्टकोट पहने सर पर पगड़ी गले में चादर डाले गाड़ी से उतरा। उसके चेहरे पर गुस्से के तासुरात नुमाया थे। दाजी ने उसे देखा, उनके माथे पर बल पड़े। शेर अफजल और बख्तियार भी उनके साथ कमर पर हाथ बांधे खड़े थे। वली खान, ये क्या तरीका है? तुम हमारे इलाके में आकर ये सब कैसे कर सकते हो? तुम जानते नहीं हो हम कौन हैं? दाजी ने उसे करीब आता देखा तो इस गुस्ताखी की वजह पूछी। पखैर रागले औरंगज़ेब। वली खान ने दूर से ही अपने माथे पर हाथ रखा। मुझे इसका जवाब चाहिए जो तुमने किया। दाजी ने उसकी बात को नज़रअंदाज करके अपना सवाल दोहराया। हम बैठकर बात करते हैं। वली खान उनके सामने हाथ बांध कर खड़ा हुआ। तुमने आकर पंचायत के सरबराह को उसके अहले खाना के साथ घेरा है और अब तुम हमसे बैठकर बात करने का कह रहे हो? शेर अफजल खान एक कदम आगे बढ़े। शेर अफजल खान, मैंने तो सिर्फ घेरा है तुम्हारे घर वालों को। वली खान कमर पर हाथ बांधे आगे को झुके। पंचायत के सरबराह के जानशीन ने मेरी इज्जत पर हाथ डाला है। वली खान उनकी आंखों में आंखें डाले दांत पीस कर बोला। सब जहां खड़े थे वहीं खड़े रह गए। दाजी ने सर ऊपर किया, बाकी सब ने मुड़कर मंसूर को देखा क्योंकि उससे कुछ भी उम्मीद की जा सकती थी। खावर फ़ोन नहीं उठा रहा। नवाब खान आहिस्ता से कदम उठाता हुआ मंसूर के करीब आया। मंसूर के माथे पर बल पड़े। ये क्या बकवास कर रहे हो? बख्तियार खान ने वली खान का गिरेबान पकड़ा। तुराब खान ने ख्वातीन वाली गाड़ियों का रुख पख्तून वाला की तरफ करवाना शुरू किया। बख्तियार खान, मैं यहाँ फैसले के लिए आया हूँ, बेइज्जती के लिए नहीं। वली खान ने एक हाथ बख्तियार खान के हाथों पर रखा। ये मेरी शराफत है कि मैं ज़ुबान से बात कर रहा हूँ। उसने अपना कॉलर बख्तियार खान से आज़ाद करवाया। वली खान, अगर ये बात झूठी निकली तो फिर? दाजी ने कमर पर हाथ बांधे और गर्दन को अकड़ा कर कहा, मैं हर सज़ा भुगतने के लिए तैयार हूँ। वली खान ने भी उन्हीं के अंदाज में गोया हुआ। लेकिन औरंगज़ेब खान की बात अगर सच निकली तो? वली खान ने अबरू उचका कर कहा, मैं हर चीज़ की सरबराही तुम्हारे कदमों में रख दूंगा। दाजी हनूस ऐसे ही खड़े थे। तुम्हारी सरबराही छोड़ने से मेरी इज्जत वापिस आ जाएगी क्या? वली खान ने उनकी आंखों में देखा। ठीक है, फिर जो तुम कहोगे वो होगा। दाजी ने गहरा सांस लिया। शेर अफजल ने औरंगज़ेब खान की कमर पर हाथ फेर कर उन्हें तसल्ली दी। नवाब खान और मंसूर किसी से फ़ोन पर मसरूफ़ थे। तुराब खान और हमाद दाजी के पीछे ही खड़े थे, जबकि ज़रगाब और सलाहुद्दीन को अंदर ख्वातीन के पास रुकने का कहा गया था।
मैं अपने साथ कुछ लोग भी लेकर आया हूँ। उनकी मौजूदगी में फ़ैसला होगा। वली खान ने अपने पीछे खड़ी गाड़ियों की तरफ इशारा किया। बख्तियार खान ने मुड़कर औरंगज़ेब खान को देखा। हमें मंजूर है। दाजी ने कमर पर हाथ बांधे गहरा सांस लिया। चलो अंदर बैठकर बात करते हैं। वली खान गाड़ियों में बैठे अफराद को इशारा करते औरंगज़ेब खान के कंधे पर हाथ रखा। नहीं, दाजी ने दो टोक जवाब दिया। अगर तुमने बात जिरगे में करनी होती तो जिरगा बुलाती, यूं बीच सड़क के घेरा डालकर इल्ज़ाम तराशी ना करते। दाजी मजबूत लहजे में गोया हुए। वली खान के चेहरे के रंग उड़े। उसके पीछे खड़े लोगों ने एक दूसरे को देखा। औरंगज़ेब खान, हम इज्जतदार लोग हैं और आपको भी जानते हैं, इसीलिए आपकी बहुत इज्जत करते हैं। बात बच्ची की है, गुस्से पर काबू रखें। वली खान के साथ आए अफराद में से एक ने आगे बढ़कर मामला संभालने की कोशिश की। गुस्से पर काबू ही किया हुआ है, वरना शेर अफजल ने आगे होते हुए जवाब दिया। दाजी ने उनके सीने पर हाथ रखकर उन्हें पीछे कर दिया। सब ने मुड़कर शेर अफजल को देखा। हम भी बच्चियों के मामले में सात पर्दों में निपटाने वाले लोग हैं, लेकिन वली खान ने जिरगे में बैठने वाली ना बात की है ना हरकत। औरंगज़ेब खान ने उनकी आंखों में देखकर कहा, मंसूर। दाजी ने गर्दन अकड़ा कर उसे पुकारा। वो जो कान से फ़ोन लगाए खड़ा था एकदम मुड़ा। मंसूर। दाजी की आवाज़ तेज़ हुई। खावर को कॉल करते रहना, हो सकता है मिल जाए नंबर। मंसूर नवाब खान के कंधे को थपथपाता हुआ दाजी की तरफ बढ़ा। जी दाजी। मंसूर हाथ बांधकर उनके आगे खड़ा था। मंसूर, जो बात करना सच करना, तुम अपने बाप को जानते हो। दाजी ने मंसूर को देखे बिना ही कहा। मंसूर ने अस्पात में सर को जंबिश दी। ये जो बात वली खान कह रहा है, उन्होंने लड़की को नज़रअंदाज करके बात शुरू की। क्या इस बात से तुम्हारा ताल्लुक है या नहीं? दाजी हनूज वली खान को देख रहे थे। दाजी वो, मंसूर ने बात शुरू की। मंसूर, हाँ या ना? औरंगज़ेब खान ने दो टोक सवाल किया। हाँ। मंसूर के एक लफ्ज़ ने पख्तून वाला वालों पर आसमान गिरा दिया था। सबने मुड़कर मंसूर खान को देखा। वली खान के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। मंसूर, क्या बकवास करे हो? शेर अफजल ने मंसूर को बाजू से पकड़कर झिंझोड़ा। दाजी के गले में कुछ डूबा, उनके कदम लड़खड़ा गए। दाजी मेरी बात सुने। मंसूर बाप के करीब हुआ। दाजी ने उसे हाथ के इशारे से दूर रहने का कहा। तुम्हारा फैसला जिरगा करेगा। औरंगज़ेब खान कहकर अंदर चले गए। उनके पीछे सब लोग भी चलने लगे। कुछ ही देर बाद सब लोग हुजरे में जमा थे। दाजी ने जिरगे की सरबराही से माजरत कर ली थी और उनकी जगह वली खान के साथ आए एक काबिल भरोसा शख्स को जिरगे के फैसले का इख्तियार सौंपा गया। अल्लाह का नाम लेकर जिरगे का आगाज़ कर दिया गया। वली खान, जिरगा पहले अपनी बात कहने का इख्तियार तुम्हें देता है। शहबाज खान जो कि जिरगे की सरबराही कर रहे थे, उन्होंने वली खान को इशारा किया।
मैं अपनी बात पहले भी बता चुका हूँ, वही दोहराता हूँ। मेरी भतीजी जो कि मेरे मरहूम भाई की अमानत है, मेरे पास उसे औरंगज़ेब खान के बेटे मंसूर खान ने उसे वरगला कर अपने साथ फरार कराया। वली खान ने सर झटक दिया। मैं इससे ज़्यादा बोलने की हिम्मत नहीं रखता। उसने सर झुकाए हुए आहिस्ता से कहा। सबने पहले उससे फिर मंसूर को पलट कर देखा। मंसूर की आंखें अंगारा बनी हुई थी। वो वली खान को खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। क्या बकवास कर रहे हो? एक भी और बकवास निकली तुम्हारे मुंह से तो ना मैं जिरगे का लिहाज करूँगा ना तुम्हारी उम्र का। तुराब वली खान की तरफ धाड़ा। बख्तियार खान ने उसे जल्दी से काबू किया। बख्तियार खान, अपने बेटे को संभालो। वली खान के साथ आए अफराद में से एक ने हाथ से इशारा किया। वली खान, अपनी बात साबित करो, ऐसे तो कोई भी इल्ज़ाम लगा सकता है। शेर अफजल ने सबकी तवज्जो अपनी तरफ की। बेटियों वाले कभी भी इतनी घटिया बात नहीं करते। वली खान ने सर उठाकर कहा। इससे पूछे क्या ये दो हफ्ते पहले मेरे घर के रोज़ चक्कर नहीं लगाता रहा? वली खान ने मंसूर की तरफ इशारा किया। इस बात की गवाही मेरे साथ आए लोग कुरान पर हाथ रखकर भी देंगे। वली खान की बात पर दाजी ने नज़रें उठाकर बेटे को उम्मीद से देखा। बोलो मंसूर खान। शहबाज खान ने मंसूर की तरफ इशारा किया। ये सच है। मंसूर ने सर उठाकर बिना किसी खौफ के आज का दूसरा बम गिराया। दाजी ने मुट्ठियां भींच ली और सर झुका लिया। मंसूर खान खुद भी एतराफ़ कर चुका है कि इस मामले से उसका ताल्लुक है। जिरगे में मौजूद एक फ़र्द ने मंसूर के एतराफ़ की तरफ इशारा किया। शहबाज खान ने इस बात में सर हिलाया। वली खान, आपका बेटा रमीज़ खान किधर है? मंसूर उससे मिलने भी आपके घर जा सकता है, ज़रूरी नहीं वो वहाँ। तुराब खान ने दानिस्ता बात अधूरी छोड़ दी। मेरा बेटा शहर में होता है, उसे इस मामले का इल्म नहीं। अगर हो जाता तो सिर्फ खून खराबा ही था इसका नतीजा। वली खान ने तुराब की आंखों में देखकर कहा। तुराब के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी। रावलपिंडी में मेहमानों को आए बहुत देर हो चुकी थी। सब मीर अफजल से सवाल कर रहे थे और मीर अफजल बार बार सवाबी फ़ोन कर रहे थे, लेकिन वहाँ से कोई जवाब नहीं मिल रहा था। अब तो घर आए मेहमानों को खाना भी खिला दिया गया था, लेकिन सवाबी से आने वालों की कुछ खबर नहीं थी। नवीदा खिड़की में खड़ी अपने बाप की परेशानी भी समझ रही थी और मेहमानों के हिलते होंठों का जवाब और मतलब भी। इतना वक्त गुजर जाने के बाद भी उसके दिल में एक उम्मीद थी कि वो आएगा उसे नाम करने। हा हा हा। वो अपनी सोचों में गुम थी जब उसके कानों में मंसूर खान की हंसी की आवाज़ गूंजी। अब ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। अब किसी माई के लाल में इतनी हिम्मत नहीं नवीदा को मंसूर से दूर करे। माजी से आने वाली आवाज़ों पर नवीदा ने अपनी आंखें मीच लीं। हम तो सिर्फ आपकी इजाज़त के मुंतज़िर थे जानम, अब हमें वो भी मिल गई। उसकी आंख से एक आंसू टपका जो उसका गाल तर कर गया। और मंसूर खान बार बार इजाज़त नहीं लेता। नवीदा ने पर्दे को मुट्ठी में जकड़ा। मायरा ने आकर उसके कंधे पर हाथ रखा।
वो आएगा ना? नवीदा ने मायरा को उम्मीद भरी नज़रों से देखा। मायरा को लगा अगर वो इनकार करेगी तो उसकी साँसें बंद हो जाएँगी। हाँ वो ज़रूर आएगा, मायरा ने बमुश्किल जवाब देकर नवीदा को गले से लगा लिया। वली खान, क्या तुमने मज़ीद कुछ कहना है? शहबाज खान ने वली खान को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। नहीं, उसने मुख्तसर जवाब दिया। मंसूर खान, अब जिरगा तुम्हें इख्तियार देता है, तुम अपनी बात कहो। सरबान सरबराह ने मंसूर को इख्तियार दिया। तुराब ने मंसूर को देखा। यहाँ पर अभी कुछ देर पहले कहा गया मैंने एतराफ़ किया। मैंने कोई एतराफ़ नहीं किया, जितनी बात पूछी गई उतना जवाब दिया। मंसूर ने शहबाज खान की आंखों में देखकर कहा, इस बात का क्या मतलब है? सरबराह ने इस्तफसार किया। मतलब ये कि इस मामले से मेरा ताल्लुक ज़रूर है, लेकिन मेरा इनकी भतीजी से कोई ताल्लुक नहीं है। मंसूर ने वली खान की तरफ इशारा किया। पख्तून वाला वालों ने मंसूर को उम्मीद भरी नज़रों से देखा। खुलकर कहो जो बात भी है। शहबाज खान ने मंसूर को तफसील से सारी बात बताने का कहा। मंसूर ने बाप की तरफ देखा और उसकी आंखों के सामने तुराब खान की शादी के कुछ दिन बाद का मंजर छा गया। लाला, बाहर एक लड़की आई है, दाजी से मिलने का कह रही है। मंसूर सोफे पर बैठा टीवी देख रहा था जब बहादुर खान ने आकर इतला दी। अभी तो मैं बाहर से आया हूँ, कोई भी नहीं था। मंसूर ने उसकी तरफ देखा। लाला, वो काफ़ी देर की आई है, मेहमान खाने में बैठी है दाजी के इंतज़ार में, उसने आहिस्ता से बताया। दाजी किधर हैं? मंसूर ने चैनल चेंज किया। मुझे कुछ पता नहीं है उनका, काफ़ी देर हो गई है उसे, इसलिए आपको बताने आया हूँ। उसने अपने कंधे पर रुमाल दुरुस्त किया। चलो देखता हूँ। मंसूर ने रिमोट रखा और उसके साथ चल दिया। कुछ ही देर बाद मंसूर मेहमान खाने में था। अस्सलाम वालेकुम। वो पीछे हाथ बांधे सर झुकाकर खड़ा हुआ। वालेकुम सलाम। सामने खुद को चादर में लपेटे एक लड़की उसकी आवाज़ पर डर कर उठ खड़ी हुई। दाजी से क्या काम है? मंसूर थोड़ा पीछे हुआ, मुख्तसर सवाल किया। मुझे उन्हीं से काम है, आप उनको बुला कर ले आए। लड़की ने सर झुकाए डूबती आवाज़ में कहा। मंसूर ने अबरू उचका कर उसे गौर से देखा। देखो लड़की दाजी नहीं है, इसीलिए मैं आया हूँ, वरना मुझे शौक नहीं है वक्त बर्बाद करने का। मंसूर ने गर्दन ऊपर करके तेज़ आवाज़ में कहा। कोई सवाली पंचायत के दर पर आए, उसे आप ऐसे रुसवा करते हैं? उसने आंखें उठाकर देखा, उसकी सुर्ख आंखों से आंसू की लड़ी जारी होगी। मंसूर ज़्यादा देर उसके चेहरे की तरफ नहीं देख सका और नज़रें फेर गया। देखो तुम बता नहीं रही मसला क्या है? मंसूर ने कुछ देर की खामोशी के बाद बामुश्किल चंद अल्फाज अदा किए। मैं दाजी का ही बेटा हूँ, तुम मुझ पर भरोसा करके अपना मसला बताओ, मैं वादा करता हूँ जो भी हो सका मैं करूँगा। मंसूर उसके करीब गया। लड़की ने अपने कदम पीछे करने शुरू कर दिए। तुम मेरी बहन जैसी हो, अगर तुम्हें मुझसे बात करने में कोई मसला है तो मैं अपनी वालदा को बुलाता हूँ, उनको बता दो।
मंसूर को जाने की उस लड़की पर तरस आ रहा था, उसने अपने कदम बाहर की तरफ मोड़ दिए। लाला। मंसूर को अपने पीछे एक आंसुओं में डूबी आवाज़ सुनाई थी। उसके पाँव जंजीर हुए। मैं बहुत मुश्किल में हूँ, बहन का है तो मेरी ज़िंदगी बचा ले। वो सर झुकाए आहिस्ता से बोले। मंसूर ने एक झटके से मुड़कर देखा। जो भी है बताओ, मैं मदद करूँगा तुम्हारी। मंसूर ने बगौर उसे देखा। पहले बैठो और ये पानी पियो। मंसूर ने वहाँ रखे जग से पानी गिलास में उंडेल कर उसके पास कुर्सी पर रखा और वापस अपनी जगह पर आकर खड़ा हुआ। लड़की ने गिलास उठाकर सारा पानी एक ही सांस में पी लिया। और? मंसूर ने उसे सवालिया नज़रों से देखते हुए और पानी का पूछा। लड़की ने हाथ होंठों के ऊपर फेरते हुए नफी में सर को जंबिश दी। अब बताओ सारी बात। मंसूर दूर रखी कुर्सी पर बैठा। मेरा नाम शर्मीन है, वली खान मेरा चचा है। वली खान को जानते हैं ना आप? उसने सर उठाकर मंसूर को देखा। मंसूर ने असबात में सर हिलाया। मेरी चची मेरी शादी अपने दूर के एक रिश्तेदार से करवाना चाहती हैं जो मुझसे उम्र में पचास साल बड़ा है। शर्मीन ने बेबसी से मंसूर को देखा। मंसूर की आंखें फटकर बाहर आ गईं। वो ऐसा क्यों कर रही हैं? उसे खामोश पाकर मंसूर ने सवाल किया। पैसे के लिए, वो चचा को मुंह मांगी रकम दे रहा है। वो आहिस्ता से बोलते हुए अपने हाथ रगड़ रही थी। तुम्हारा इस दुनिया में और कोई रिश्तेदार जानने वाला? मंसूर ने सवालिया नज़रों से उसे देखा। उसने नफी में सर हिलाया। फिर तुम क्या चाहती हो, क्या करना है, कोई जगह जहन में है? वो आगे को झुका। मुझे नहीं पता कुछ, बस मेरी पड़ोसन ने दाजी का बताया था कि वो मेरी मदद कर सकते हैं। अपनी दोस्त के घर का कहकर आई हूँ। उसने बात मुकम्मल करके सर झटक दिया। खैरियत ये सब? वो दोनों खामोश बैठे थे जब नवाब खान अंदर दाखिल हुआ। शर्मीन सिमट कर बैठी। कुछ नहीं, तुम जाओ। मंसूर ने उसे जाने का इशारा किया। मंसूर? उसने मंसूर को जांचती नज़रों से देखा। मंसूर ने उसे घूरा। क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? नवाब खान कमरे से निकल रहा था जब शर्मीन ने कहा। मामला पता हो तो शायद कुछ कर सकूं। वो रुका और पलट कर कहा। शर्मीन ने वही सारी बात उसे सुनाई। अब वो तीनों ही खामोश बैठे थे। कोई ऐसा इंसान जिसका तुम्हें लगता है कि तुम्हारी मदद कर सकता है? नवाब खान आगे झुककर बैठा। मंसूर ने भी शर्मीन को देखा। वो होंठों को भेजे उन्हीं दोनों को देख रही थी। रमीज़। शर्मीन ने कुछ सोचकर एक नाम लिया। वो कौन है? मंसूर ने जल्दी से पूछा। मेरा चचा ज़ात है, मुझसे शादी करना चाहता है, लेकिन। वो कहते कहते रुकी। देखो जो भी बात है बताओ। नवाब खान ने उसे खामोश पाकर बोलने का कहा। पहले चची मेरी शादी अपने एक माजूर भतीजे से करना चाहती थी। रमीज़ को पता चला तो उसने हंगामा किया और चची से कहा कि वो शादी करेगा मुझसे। कहते कहते शर्मीन के गले में कुछ डूबा। बस ये बात सुननी थी तो चची ने उससे ज़्यादा हंगामा किया और उसे घर से निकाल दिया ताकि मुझसे दूर हो जाए। उसकी आंखों से आंसुओं की एक लड़ी जारी हुई। रमीज़ शहर चला गया और कोई राब्ता नहीं किया। चची का भतीजा मर गया और मैं बच गई। चची दो हफ्ते पहले शादी पर गई, वहाँ उनको ये कोई नया रिश्तेदार मिल गया। उसने गहरा सांस खारिज किया।
रमीज़ से राब्ते का कोई ज़रिया? नवाब खान ने सवाल किया। शर्मीन ने अपनी मुट्ठी खोली। इसमें एक छोटा सा कागज़ का टुकड़ा था। उसने पास रखी कुर्सी पर रख दिया। मंसूर उठकर खड़ा हुआ। अब तुम घर जाओ और बेफिक्र हो जाओ। उस बूढ़े को मारना भी पड़ा तो मसला नहीं है, मार देंगे। मंसूर ने कमर पर हाथ बांधे। नवाब खान ने उसे बगौर देखकर गहरा सांस लिया। शर्मीन उठकर बिना कुछ बोले ही चली गई। खैरियत है ना? नवाब खान ने खड़े होकर उसके कंधे पर हाथ रखा। मंसूर ने उसे मुड़कर देखा। नहीं, मेरा मतलब है इस लड़की के लिए कत्ल करने को तैयार हो इसलिए। नवाब खान ने आंख दबाकर कहा। लाला कहकर गई है वो मुझे। मंसूर कहकर गुस्से से बाहर निकला और हुजरे की तरफ बढ़ा। हुजरे में उसकी नज़र सामने बैठी परीशे और नवीदा पर पड़ी, जो सिम्बा के पिंजरे के पास बैठी थी। माजी का मंजर छूटा तो सब हक्का बक्का बैठे मंसूर को देख रहे थे। मंसूर ने शहबाज खान को देखा। उस बच्ची ने मुझे भाई कहा था। मैंने भाइयों की तरह उसकी ज़िंदगी बचाने के लिए जो कर सकता था किया और उसके लिए ना मैं अपने घर वालों के सामने और ना ही पंचायत के सामने शर्मिंदा हूँ। मंसूर ने गर्दन अकड़ाकर पहले दाजी को देखा और फिर शहबाज खान को। तुमने क्या किया है? लड़की कहाँ है? शहबाज खान ने मज़ीद मालूमात जानना चाहिए। रमीज़ से निकाह कराकर मैं उन दोनों को दुबई भेज चुका हूँ। मंसूर हनूज़ फ़ख्रिया अंदाज में बोला। तुमने और कुछ कहना है? शहबाज खान ने पूछा। नहीं, उसने मुख्तसर जवाब दिया। अब जितनी बातें तुमने की हैं साबित करो। पंचायत का सरबराह बाल मंसूर के कोर्ट में फेंक दी थी। मैं साबित कर सकता हूँ, लेकिन वो कहते कहते रुका। सब लोगों ने उसे मुड़कर देखा। दाजी ने मुट्ठियाँ भेज ली। उनको पता था उनका बेटा कुछ न कुछ ज़रूर करेगा। खावर मेरा बंदा है। मेरी गैर मौजूदगी में वही ये मामला देख रहा था। उसके पास सारी मालूमात है। अब उससे मेरा राब्ता नहीं हो रहा। मुझे वक्त चाहिए, मैं साबित कर दूंगा। उसने गर्दन अकड़ा कर कहा। कितना वक्त चाहिए, एक साल या दो साल? वली खान के साथ आए एक शख्स ने चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट सजाए सवाल किया। ये जिरगा है, आपकी तफरीह की जगह नहीं है। मंसूर ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर जवाब दिया, जिससे उनकी हंसी गायब हुई। बताओ मंसूर खान, कितना वक्त चाहते हो बात को साबित करने के लिए? शहबाज खान ने सबकी तवज्जो अपनी तरफ की। हमें सिर्फ खावर से राब्ता करने का इंतज़ार है, मंसूर ने दो टोक जवाब दिया। अगर राब्ता ना हुआ फिर? सरबराह ने एक और सवाल दागा। मुझे उम्मीद है होगा, मंसूर ने सामने देखते हुए जवाब दिया। जिरगा तुम्हें एक घंटे का वक्त दे सकता है, वो भी सिर्फ तुम्हारे बाप की वजह से। मंसूर ने दाजी पर एक नज़र डाली। एक घंटे में जो कर सकते हो करो। उस वक्त तक हम बहादुर खान और नवाब खान से हकाइक जानना चाहते हैं। शहबाज खान ने अपना फ़ैसला सुनाया। कुछ लोग मुतमईन थे, लेकिन कुछ लोगों को फ़ैसला नागवार गुजरा।
नवाब खान और बहादुर खान को बुलाया गया और बारी बारी उनसे पूछना शुरू किया। दूसरी तरफ रावलपिंडी में सब मायूस हो चुके थे। मेहमान वापस जा रहे थे। मीर अफजल उनसे माजरत करके अंदर दाखिल हुए। रजब और जरी राहदारी में खड़े सब देख रहे थे। खान जरी मुर्दा कदमों से उनकी तरफ बढ़ी। उन्होंने बेबसी से बीवी को देखा। रजब, अब्बू के लिए पानी लेकर आओ। जरी ने रजब को कहा। रजब तेज़ कदमों से किचन की तरफ बढ़ा। जरी और मीर अफजल आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाते हुए हॉल में रखे सोफों पर बैठे। मैं ठीक हूँ, नवीदा को देखो। मीर अफजल ने जरी के हाथों पर अपना हाथ रखा। क्या ये उन्होंने हमसे बदला लिया है? जरी ने खान की आंखों में देखा। मैं कुछ सोच नहीं पा रहा जरी, मुझे अकेला छोड़ दो। उन्होंने सर झुकाए हुए आहिस्ता आवाज़ में कहा। जरी आराम से वहाँ से उठ गई और बाहर चली गई। हॉल से बाहर आकर वो ये फैसला नहीं कर पा रही थी कि वो अपने कमरे में जाए या नवीदा के पास। चंद सानिये सोचने के बाद उसने सीढ़ियाँ चढ़ना शुरू कर दी। वो मजबूत अंदाज में नवीदा के कमरे में दाखिल हुई। नवीदा को ऐसी हालत में देखकर वो हैरान रह गई। नवीदा ड्रेसिंग टेबल के सामने घर के कपड़ों में खड़ी अपना मेकअप साफ कर रही थी। नूर और मायरा बेड पर बैठे बस उसे देखे जा रही थी। अम्मी आप? नवीदा माँ को देखकर मुस्कुराई। आ जाएं। उसने दोबारा मेकअप साफ करना शुरू कर दिया। जरी ने नूर और मायरा को देखा। उन दोनों ने होंठ भेंच कर नफ़ी में सर हिलाया। जरी अंदर आकर सोफे पर बैठ गई। अम्मी परेशान क्यों हैं? नवीदा ने एक सरसरी निगाह उस पर डाली। क्या नहीं होना चाहिए? जरी ने दोनों हाथों को बाहम मिलाया। नहीं, नवीदा ने मुख्तसर जवाब दिया। जरी ने उसे बगौर देखा। एक ही दिन में उनकी बेटी को कितना बड़ा कर दिया था। नवीदा, शायद तुम्हें समझ नहीं आई कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है। तुम्हारी बारात, वो कहते कहते रुकी। अम्मी, मैं बच्ची तो नहीं हूँ ना? वो माँ के कदमों में आकर बैठी। मुझे आ समझ आ रहा है सब। बारात, कौन सी बारात अम्मी? हमसे बदला लिया क्या अपनी बेइज्जती का? नवीदा ने माँ के हाथों को थामा। जरी ने उसे बगौर देखा। मेरी गलती की सज़ा मेरे माँ बाप को दी गई। एक बंद कमरे में कहे गए मेरे चंद तल्ख अल्फाज का जवाब भरे मजमे में बिना कुछ बोले दिया गया है अम्मी। नवीदा के हाथों के साथ उसकी आवाज़ भी कांपी। लेकिन खैर, उसने ढेरों आंसू अंदर उतारे। वो औरत की इज्जत देने की बात करने वाले लोग किसी की बेटी को बेइज्जत करके अब फ़ोन बंद किए बैठे हैं। उसने अपना सर माँ की गोद में रखा। हमने जो किया था उससे कई ज़्यादा भुगत दी है। मैं अपना इंसाफ अल्लाह पर छोड़ती हूँ। उसकी आंखों से एक आंसू टपका। जरी ने उसके बालों में हाथ फेरा। अम्मी, हम उनसे मुकाबला नहीं कर सकते। नवीदा ने सर उठाकर माँ को देखा और दोनों हाथों से आंसू पोंछे। नूर रजब के साथ जाकर मायरा को घर छोड़ाओ, देर हो गई है। वो माँ के करीब से उठी और बाथरूम में चली गई। वो आज अपना दुख किसी को भी नहीं बताना चाहती थी। वो उस इंसान के लिए किसी के गले लगकर नहीं रोना चाहती थी।
पख्तूनवाला में होने वाले जिरगे में नवाब खान और बहादुर खान से सब सारी बात पूछी गई। उन दोनों ने सारी बात बता दी। उसके बाद जिरगे में मौजूद लोगों ने उनसे सवालात किए। उस सारी पूछ गिछ में ढाई घंटे का वक्त गुजर गया, लेकिन खावर का अब तक कुछ पता नहीं चला था। मंसूर खान एक ही जगह ढाई घंटे का वक्त गुजर गया है, अब कुछ कहने को है तुम्हारे पास? शहबाज खान ने मंसूर से सवाल किया जो अपने मोबाइल में मसरूफ़ था। नहीं, उसने मोबाइल जेब में रखते हुए मुख्तसर जवाब दिया। मतलब कि तुम हमें उस वक्त से बेवकूफ़ बना रहे हो? सरबरा ने जांचती नज़रों से मंसूर को देखा। आपको जो भी समझना चाहते हैं समझ लें, मंसूर ने बगैर किसी हीलो हुज्जत के जवाब दिया। सबने उसे मुड़कर देखा तो राब खान ने सर्द आह भरी। मुझे लगता है जिरगा तुम्हारा वक्त ज़ाया कर रहा है। मंसूर के रवैये को देखकर शहबाज खान ने तंज किया। मंसूर खामोश बैठा रहा। औरंगज़ेब खान, फैसला तुम्हारे बेटे के ख़िलाफ़ जा रहा है। शहबाज खान ने औरंगज़ेब खान को देखा। दाजी ने इस बात में सर को जंबिश दी। फैसले का वक्त आन पहुंचा है। शहबाज खान सीधे होकर बैठे। मैं इस फैसले पर पहुंचा हूँ कि रुको, वली खान ने उनकी बात काटी। सबने उन्हें देखा। मेरी और औरंगज़ेब खान की यह बात तय हुई थी कि अगर फैसला उसके बेटे के ख़िलाफ़ आया तो जो मैं कहूँगा वो फैसला होगा। वली खान की बात पर सबने उसे बगौर देखा। कैसे वो होशियारी से दाजी की गई बात का फ़ायदा उठा रहा था। सब ने ही औरंगज़ेब खान को देखा। मंसूर ने मुठ्ठियाँ भींच लीं। हाँ, ये सही कह रहा है, दाजी ने मंसूर को देखते हुए कहा। दाजी, मंसूर ने ज़ेरे लब पुकारा। जिस घर की एक लड़की की इज्जत पर बात आ जाए तो वहाँ मौजूद दूसरी लड़कियों की इज्जत खुद ब खुद ख़राब हो जाती है। वली खान ने बात शुरू की। सबने अपनी तवज्जो दोबारा वली खान की तरफ मरकूज़ की। मेरी अपनी भी एक बेटी है, वो आहिस्ता से बोला। मंसूर भी अपना ही बच्चा है, गलतियाँ बच्चों से ही होती हैं। उसने सर उठाकर मंसूर को देखा। मंसूर उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। अब मेरा फैसला यह है कि मंसूर को मेरी बेटी से निकाह करना होगा, आज ही, ताकि इस मामले को यहीं ख़त्म किया जा सके। वली खान ने सब पर बम गिराया तो राब खान धाड़ा उसकी तरफ। शेर अफजल ने उसको हाथ से पकड़कर वापस बिठाया। मंसूर के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। ये काम तुम दाजी से नहीं करवा सके, अब ऐसे करवाओगे? हाँ? मंसूर की आंखों में खून उतरा। तुम मेरे बाप के पीछे पड़े रहे ताकि तुम्हारी बेटी पख्तून वल्ला की बहू बन सके, और इस काम को अंजाम देने के लिए तुम ये सब करोगे? मंसूर ने चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए गोलाबारी शुरू की। दाजी उसे देख कर रह गए। मंसूर खान, अपनी हद मत भूलो, वली खान धाड़ा। मंसूर खान, तुम सिर्फ इल्ज़ाम तलाशी कर रहे हो, कम अज़ कम अपने बाप की इज्जत का ही ख्याल कर लो। जिरगे में बैठे एक फ़र्द ने मंसूर को ख़बरदार किया। बाप की इज्जत का ही ख्याल है जो यहाँ बैठा हूँ और सुन भी रहा हूँ। मंसूर का लहजा तेज़ था।
ये तुम हमारी और जिरगे की बेइज्जती कर रहे हो, शहबाज खान ने मंसूर को टोका। बेइज्जती मेरी की जा रही है इतना घटिया इल्ज़ाम लगाकर, उसने सरबराह को उसी के लहजे में जवाब दिया। अगर ये इल्ज़ाम है तो तुम साबित क्यों नहीं कर रहे? अब की बार वली खान ने अपनी बात की। नहीं साबित कर पा रहा, इसी का तो तुम फ़ायदा उठा रहे हो, मंसूर ने उसकी आंखों में देखकर कहा। मैं अपना फ़ैसला जिरगे को बता चुका हूँ, औरंगज़ेब खान अपनी ज़ुबान से नहीं फिर सकता। वली खान ने अपनी चादर का कोना अपने कंधे पर हाथ से डाला। मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा। मंसूर उठकर खड़ा हुआ, उसके साथ नवाब, तुराब, बख्तियार और शेर अफजल भी खड़े हो गए। वली खान ने औरंगज़ेब खान की तरफ देखा, वो सामने देख रहे थे। मंसूर बैठ जाओ, दाजी ने बिना देखे ही कहा। मंसूर ने एक झटके से बाप को देखा। मंसूर के पीछे खड़े लोगों ने भी दाजी को हैरानगी से देखा। दाजी, मंसूर के होंठ फड़फड़ाए। मैंने कहा बैठ जाओ, दाजी का लहजा तेज हुआ। दाजी लेकिन, मंसूर ने बेबसी से कहा। औरंगज़ेब खान ने एक नज़र बेटे पर डाली। शेर अफजल कुछ कहने के लिए आगे बढ़े। दाजी ने उन्हें हाथ के इशारे से खामोश रहने का कहा। मंसूर ने अपने पीछे खड़े लोगों की तरफ देखा, उसकी आंखों में इल्तजा थी। उस वक्त वो एक ही काम कर सकता था, या मोहब्बत की लाज रखकर जिरगा छोड़ देता या बाप की इज्जत की लाज रखकर बैठ जाता। और फिर इसने वही किया जो इस माशरे में मर्द करता है। वो मुर्दा कदम उठाता हुआ चारपाई की तरफ बढ़ा और वहीं बैठ गया। शहबाज खान, फैसला सुनाओ, दाजी ने हाथ से इशारा किया। पख्तून वाला वाले भी सब खामोशी से बैठ गए। वली खान के साथ आए लोगों में से एक शख्स शहबाज खान के करीब आया और उनके कान में कुछ कहा। शहबाज खान ने इस बात में सर हिलाकर मंसूर को देखा। अल्लाह का नाम लेकर मैं जिरगे का फ़ैसला आप सबके सामने रखता हूँ। शहबाज खान ने अपने दोनों हाथ बाहम मिलाए। इस जिरगे में दोनों तरफ से इल्ज़ामात लगाए गए और दोनों फ़रीक़ैन को अपनी बात साबित करने का मौका दिया गया। मंसूर खान यूसुफज़ई को तकरीबन तीन घंटे का वक्त मिला, लेकिन वो कुछ साबित नहीं कर सके और मुसलसल जिरगे की तौहीन करते रहे। और दूसरी तरफ वली खान ने जो बात की उसके गवाह भी मौजूद हैं। औरंगज़ेब खान ने फ़ैसले का इख्तियार भी वली खान को दे रखा है, इसलिए वली खान की ख्वाहिश के मुताबिक ये जिरगा मंसूर खान यूसुफज़ई का निकाह वली खान की बेटी से करने का फ़ैसला करता है। शहबाज खान ने फ़ैसला सुनाकर गहरा सांस दिया। मंसूर ने चारपाई की चादर को मुट्ठियों में जकड़ लिया। और निकाह बीस तोला सोना, पाँच एकड़ ज़मीन और एक करोड़ रुपए हक महर के साथ अब से एक घंटे के अंदर करने का हुक्म है। शहबाज खान के अल्फाज पख्तून वाला वालों पर बम बनकर गिर रहे थे। शेर अफजल खान बहुत बर्दाश्त किए बैठे थे। वली खान, अगर तुम्हें पैसे चाहिए तो तुम वैसे ही मांग सकते हो, तुराब ने वली खान को मुखातिब करके अपनी भड़ास निकाली। वली खान ने शोला बरसाती नज़रें उस पर डाली। जितनी चीज़ों का मुतालबा तुम अपनी बेटी की अवज़ कर रहे हो, इतना सब तो हम अपने बेटे के सर से वार कर फेंक देते हैं। बख्तियार खान की बात ने जलती पर तेल का काम किया। वली खान उसकी तरफ धाड़ा। करीब बैठे लोगों ने उसको पकड़ लिया। पख्तून वाला के लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी। दाजी खामोश बैठे सब देख रहे थे।
औरंगज़ेब खान, क्या तुम्हारे ख़ानदान को जिरगे और इसके फैसले का मतलब नहीं पता? शहबाज खान उठकर खड़े हुए। वली खान अपनी बेटी ले आओ, हमें जिरगे का फैसला मंजूर है। दाजी भी कमर पर हाथ बांध कर उठ खड़े हुए। सब ने बारी बारी एक नज़र औरंगज़ेब खान पर डाली। मंसूर ने बेबसी से बाप की तरफ देखा। बख्तियार खान, निकाह की तैयारी मुकम्मल करो। औरंगज़ेब खान बख्तियार खान को हुक्म देते हुए हुजरे से चले गए। पख्तून वाला वाले भी हुजरे से निकल कर लॉन में एक जगह पर जमा हुए। वो सभी वली खान की चाल समझ रहे थे और सब इस मसले से निकलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जिरगा अपना फैसला सुना चुका था मंसूर को कुर्बान करने का। मंसूर बार बार खावर को फ़ोन मिला रहा था, लेकिन उसका फ़ोन मुसलसल बंद जा रहा था।